Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 11। तो क्वेश्चन नंबर जो 11 है इसको हम दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। एक, जब हम CP of orange, CP of one orange मानेंगे वन रुपीज़, ये मान के सॉल्व कर सकते हैं, या फिर इन दोनों का जो प्राइस दिया हुआ है एसपी ऑफ 18 oranges वो इक्वल है क्या cost price of 16 oranges, इन दोनों को मान लेंगे एक्स रुपीज़। मतलब दूसरा तरीका ये है। तो हम करेंगे पहले वाले तरीके से इसको क्वेश्चन को सॉल्व। चलिए सॉल्व करते हैं। तो पहले हम मान लेंगे यहाँ पर कि let the cost price of one orange, let the CP of one orange, one orange be one rupees. ठीक है, ये मानने से होगा क्या, यहाँ पर जो दिया हुआ है हमारा कि एसपी ऑफ 18 oranges वो इक्वल है cost price of 16 oranges, यहाँ से कुछ निकल जाएगा हमें। तो क्या लिख सकते हैं हम, गिवन that, given that यहाँ पर दिया हुआ है कि एसपी ऑफ 18 oranges इक्वल है cost price of CP of 16 oranges. Okay, तो यहाँ पर हम सीपी ऑफ 16 oranges फाइंड कर सकते हैं क्योंकि वन रुपीज़ पता है कि सीपी ऑफ वन ऑरेंज कितना है, वन रुपीज़ है। तो हम CP of 16 oranges फाइंड कर सकते हैं। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि सीपी ऑफ, सिंस हमने माना है since CP of one orange, one orange हमने मान लिया है वन रुपीज़, it implies हम निकाल सकते हैं CP of 16 oranges, 16 oranges equal to हो जाएगा 16 रुपीज, राइट। और यहाँ पर हमने क्या दिया है यहाँ पर क्वेश्चन में, कह रहा है कि सीपी ऑफ 16 oranges जो है वही इक्वल है एसपी ऑफ 18 oranges के। इसका मतलब इट इम्प्लाइज आप लिख सकते हैं कि एसपी ऑफ 18 oranges जो होगा ये उतना ही होगा जितना कि 16 oranges का सीपी है, मतलब कि 16 रुपीज ये भी होगा, ठीक है, राइट। अब यहां से हमें क्या करना है, देखिए सीपी ऑफ 16 oranges पता हो गया है 16 rupees and SP of 18 oranges पता हो गया 16 रुपीज। अब यहाँ पे मेन फोकस आपका ये होना चाहिए कि हम ये जो सीपी और एसपी निकाले हैं ये सेम नंबर ऑफ oranges का निकालना पड़ेगा। मतलब कि यहाँ पर देखिए 16 oranges का दिया हुआ है सीपी और 18 ऑरेंज का हमने निकाल लिया है सीपी एसपी, लेकिन हमें जो है सेम नंबर ऑफ oranges का नहीं पता, तो सेम नंबर ऑफ oranges करना पड़ेगा। मतलब 16 और 18 का या तो एलसीएम निकालिए या फिर वन ऑरेंज का निकाल लीजिए सीपी और वन ऑरेंज का निकाल लीजिए इसी इक्वेशन से एसपी। दो तरीके हैं। तो अब हम यहाँ पर करते हैं एलसीएम निकाल करके। तो यहाँ 16 और 18 का हम निकालेंगे पहले एलसीएम। तो क्या करेंगे यहाँ पर, टू एट जा सिक्सटीन एंड टू नाइन जा एटीन, यहाँ बचेगा एट वन जा एट और नाइन, फिर नाइन से करेंगे वन वन, यहाँ हो जाएगा देखिए एट टू जा सिक्सटीन और सिक्सटीन नाइन जा one forty four, one hundred forty four आएगा, ठीक है, एलसीएम। मतलब कि आप क्या कर सकते हैं कि सीपी ऑफ सिक्सटीन oranges यदि पता है सिक्सटीन रुपीज़, तो वन फोर्टी फोर oranges का जो सीपी है वो निकाल सकते हैं, तो दोनों का इक्वल आ जाएगा, ठीक है। तो 16 का टेबल हम 9 टाइम्स पढ़ेंगे, मतलब 9 से मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों में, तो हमारा आ जाएगा 144 का। इसका मतलब कि हम यहाँ से लिख सकते हैं डायरेक्टली कि CP of CP of one hundred forty four oranges equal to हो जाएगा वन हंड्रेड फोर्टी फोर रुपीज़। क्यों होगा? क्योंकि सीपी ऑफ वन ऑरेंज जो है वन रुपीज़ है, तो वन फोर्टी फोर oranges कितना हो जाएगा, वन फोर्टी फोर रुपीज़ हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा अलग तरीके से करना पड़ेगा। 18 oranges का जो एसपी दे दिया वो सिक्सटीन रुपीज़ दे दिया है, तो 18 में किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि 144 आ जाएगा। तो 18 का टेबल पढ़िए, 18 एट जा जो होता है 144 होता है, ठीक है। 18 में 8 से मल्टीप्लाई करेंगे तब जाकर मिलेगा 144। इसका मतलब कि 16 में भी करना पड़ेगा 8 से मल्टीप्लाई, तब निकलेगा आपका एसपी ऑफ 144 oranges. यहाँ भी वही करना पड़ेगा, also SP of 144 oranges equal to क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 16 मल्टीप्लाइड बाई 8, मतलब 16 एट जा 140, सॉरी ये नहीं होगा, 16 एट जा कितना होता है 128 होगा, ये 128 रुपीज़। तो हमने ये निकाल लिया C P of 144 oranges equal to 144 rupees and S P of 144 oranges equal to 128 rupees. देखिए ये कैसे मैंने निकाला, एक्चुअली हमने एलसीएम यहाँ पे फाइंड किया दोनों का, और दोनों का एलसीएम जो होता है वो वह, वह नंबर होता है जिसमें इन दोनों से हम डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो 144 जो है एक कॉमन नंबर मिल जाता है। तो यहाँ पर जो है 16 oranges का यदि सीपी पता है तो आप निकाल सकते हैं 144 oranges का, क्योंकि आप 16 के टेबल में 144 आता है कितनी बार में, 9 टाइम्स में। तो हमने क्या किया है कि इस वाले इक्वेशन में 9 से मल्टीप्लाई कर दिया, तो दोनों जो दोनों तरफ करना पड़ेगा, मतलब CP of 16 into nine oranges equal to 16 into nine, ऐसा करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये मिल जाएगा, CP of 16 into nine करेंगे तो क्या मिलेगा, 144 मिलेगा, और यहाँ भी 16 इंटू नाइन करेंगे तो 144 मिलेगा। और यहाँ पे निकालेंगे तो इस इक्वेशन का यूज करेंगे, ये इस वाले का, और ये कह रहा है कि S P of eighteen oranges equal to sixteen rupees, तो S P of one forty four कैसे आया, तो 18 में हमने 8 से मल्टीप्लाई किया, तो 8 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 144 oranges आ जाएगा, तो 8 से इधर मल्टीप्लाई किया तो राइट साइड में भी 8 से ही करना पड़ेगा, मतलब 16 8 जा जो हो जाएगा 128 रुपीज़ हो जाएगा। मतलब कि हमने यहाँ पर सेम नंबर ऑफ oranges का सीपी और एसपी जो है फाइंड कर लिया है, मतलब 144 oranges का। अब यहाँ पर आप आराम से क्या कर सकते हैं, Loss percent निकाल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे Loss होगा, क्योंकि सीपी क्या है, ग्रेटर देन एसपी है। तो हियर आप लिख सकते हैं CP is greater than SP, so loss percent, loss percent equal to हो जाएगा Loss अपान, मतलब कि CP minus SP upon CP multiplied by hundred. Okay, तो सीपी कितना है यहाँ पर, सीपी आपका है 144, माइनस करना पड़ेगा 128 होल अपान सीपी कितना है 144 मल्टीप्लाइड बाई 100। यहाँ सॉल्व करते हैं, 140 में से माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा, 4 में से 8 जाएगा, नहीं जाएगा तो वो 14 में से 8 करेंगे, 14 में से 8 जाएगा 6, यहाँ बचा 3, 3 में से 2 जाएगा 1, 16, और यहाँ से खत्म हो गया 16 अपान ये 144 हो गया यहाँ इंटू हंड्रेड। अब यहाँ देखिए ऊपर से 16 में 16 और 16 के टेबल में आता है ये 16 नाइन जा 144 होता है, तो फाइनली ये हो गया हंड्रेड अपन नाइन। अब डिवाइड कर दीजिए, मिलेगा आपको eleven whole one upon nine percent. तो this is your required loss percentage. Thank you so much for watching. Like कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए। इतना ही मेरी आपसे आशा है। Thank you so much और इंस्पायर करते रहिए मेरे मेरे को थोड़ा सा ही, ताकि मैं ऐसी वीडियोज़ अब बनाता रहूँ। Okay, thank you so much again, bye.